मतदान चल रहा है और लगातार लोग आकर अपने वोट का इस्तेमाल कर रहे हैं कुछ लोग अमेरिका से भी आए अपने वोट को डालने के लिए और उसके बाद आप देख पा रहे हैं कि सेलफी खिच्वाते हुए नजर आ रहे हैं क्योंकि लोगों को मोटिवेट करने के ल मुद्दो को आधार पर रखके वोट डाला, पाटी का नाम नहीं बताना है मुद्ते बताने किस तरह से वोड कहीं सुनवाई हो रही है, क्योंकि पिछली बार जिस हिसाब से जो बोल की वोट ली गई है इस बार उनी मुद्धों को देखके कि कितना उन्होंने काम किया है, यह सारी मुद्ध आंटी जी भी немारे साथ वोड डाल आए आप क्या मुद्धा रहा आपके दिहान में पार्टी नहीं बतानी है क्या सोचा जब वोड डाल रहे विकास के बारे में सोचा या किस के बारे में जोचा तो आप बहुत सारे और लोग भी हैं उनसे हम जानने का परियास करेंगे आप बताएं इंकल जी क्या मुद्दा रहा है विकास के बारे हैं विकास का मुद्दा रहा है उसी के अधार पर वोट डाला है बिलकुल आप देख पा रहे हैं कि सेल्फी खिच्वाते हुए लोग नजर आ रहे हैं बकायरा चुए ठा का का निए पर रूप्योग और अग्ति जी डाला हैं वोट आप भी क्या कुछ कहना चाहेंगे किन मुद्दों के अधार पर वोट डाला रक्षण के सबसें जी क्या कुछ कहना चाहेंगे किस तरीके की गौर्मेंट आप चाहते है पार्टी का नाम नहीं लेना ह किसी लेकिन आप कैसी अच्छा विकास करे दो सर का आप भे डाला है अंटीजी वोट जी क्या सोचा जब वोट डाला सोचा भी अच्छे काम हो हुँँ जो बने हैं वो कोई काम भी कर अच्छा उसी अधार पर वोट डाला ये देख सकते हैं उंगली का निशान जहां पर वोट डाला है तमाम लोग आ रहे हैं वोट डाल कर गर्मी है लेकिन उसके बाद भी आप देख पा रहे हैं भीड है यहाँ पर और लगातार लोग वोट डालते हुए नजर आ रहे हैं कुछ और लोगों से भी हम बातचीत करने का प्रियास करेंगे वोट डाल दिया आपने एक बार दिखा दीजी अपना वोट उंगली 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 हाँ आप देख पा रहे हैं तमाम युवाओं में जोश है महिलाओं में भी जोश है किन मुद्दों को आधार पर रखकर वोट डाला यही है कि जो हमारे देश की तरह की कर रहे हैं उनके लिए वोट डाला यानि कि राश्ट के विकास के लिए आप भी बता दीजिए किसलिए वोट डाला आंटी जी डाला है वोट दिखा दो एक बार वोट तो दिखा दो तो तमाम लोग हैं कुछ आ रहे हैं युवा कुछ लोग वोट डाला हैं इसी त अरीके से मददान चलता रहेगा आप भी अगर घर से अभी तक बाहर नहीं निकले हैं तो जल्दी बाहर निकलिए और वोट डाल कर आईए खबरे अभी तक के लिए करनाल से हिमान शुनारण